हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Jammu Kashmir service selection board के चेयरमैन Khalid Jahangir की। दोस्तों जैसा आपने सुना ही होगा कि Jammu Kashmir service selection board के चेयरमैन Khalid Jahangir का अब ट्रांसफ़र कर दिया गया है। Khalid Jahangir का ट्रांसफ़र अब डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा कर दिया गया है और यहाँ पर एज डिप्टी कमिश्नर कुपवाड़ा के तौर पर इनको पोस्ट किया गया है। इनकी जगह अब जो Jammu and Kashmir service selection board के नए चेयरमैन रहेंगे, इनका नाम है राजेश शर्मा, जो कि जेकेएस यानी केएस हैं। दोस्तों जब हम Khalid Jahangir साहब की बात करते हैं तो इनका ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट डोडा से है, यानी ये डिस्ट्रिक्ट डोडा के रहने वाले हैं और ये भी केएस यानी जिसको आप जेकेएस कहते हैं। Khalid Jahangir 2020 फरवरी में एज चेयरमैन बने थे Jammu and Kashmir service selection board के और इससे पहले ये डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग के डिप्टी कमिश्नर थे। दोस्तों Khalid Jahangir साहब के ट्रांसफ़र पर JKSSB के बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो कहते हैं कि हम Khalid Jahangir साहब को बहुत ही मिस करेंगे और मैं आपसे यहाँ पर पूछना चाहूँगा, क्या आप भी Khalid Jahangir साहब को as JKSSB chairman miss करेंगे? नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर इसका आंसर लिखें। दोस्तों हम Khalid Jahangir साहब को अलविदा कहते हैं और हम ये चाहेंगे कि as dist as deputy commissioner Kupwara ये लोगों की उम्मीदों पर पूरा खरा उतरेंगे और डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा को Khalid Jahangir साहब के आने से फ़ायदा ज़रूर होगा। और साथ में हम नए JKSSB Chairman Rajesh Sharma का बड़े खुले दिल से इस्तकबाल करते हैं, उनका welcome करते हैं और हम ये भी चाहेंगे कि राजेश शर्मा जो हैं वो JKSSB के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनकी उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और जो भी पेंडिंग लिस्ट्स हैं या फिर आने वाली पोस्ट्स हैं उनको वो जल्द से जल्द एडवर्टीज़ करें ताकि जम्मू कश्मीर के एजुकेटेड और अनएम्प्लॉयड यूथ को राहत की सांस मिले। तो दोस्तों ये थी एक इम्पोर्टेंट अपडेट ट्रांसफ़र से रिलेटेड। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको और ये भी साथ में कहता चलूँ कि अगर आप पूरी ट्रांसफ़र लिस्ट को देखना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि किस किस पर्सनैलिटी को किस किस पोस्ट पर अब ट्रांसफ़र कर दिया गया है तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं, आप स्क्रीन पर भी पढ़ सकते हैं किसको कहाँ पर नई ट्रांसफ़र हुई है।
तो दोस्तों इसी के साथ मैं ये वीडियो को करता हूँ एंड। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशंस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।